नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने ही YouTube channel the DM of village पर। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे यूपी पंचायत चुनाव के बारे में पूरी जानकारी आपको मिलेगी, कौन-कौन लड़ सकता है, कौन-कौन नहीं लड़ सकता, यूपी पंचायत चुनाव कब होगा, सब कुछ बताएंगे। दो मिनट का वीडियो, वीडियो को पूरा जरूर देखना। वीडियो स्टार्ट करते हैं। यूपी पंचायत चुनाव अस्सी प्रतिशत मौजूदा प्रधान, बीडीसी और जिला पंचायत के सदस्य नहीं लड़ सकते हैं चुनाव, ये है वजह। यूपी पंचायत चुनाव लड़ने का सपना देख रहे कई मौजूदा प्रधान, बीडीसी और जिला पंचायत सदस्यों का सपना टूटने वाला है। अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा पंचायत प्रतिनिधियों ने चुनाव आयोग के दिशा निर्देशों और नियमों का पालन नहीं किया है। दोस्तों, हम आपको सब कुछ बताएंगे, वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखते रहना। लखनऊ, उत्तर प्रदेश में कोरोना संक्रमण को देखते हुए पंचायत चुनाव समय पर नहीं कराए जा सकते। चुनाव आयोग अब अगले साल की शुरुआत में पंचायत चुनाव कराने की कवायद शुरू कर दी है। बता दें कि राज्य के तकरीबन उनसठ हजार ग्राम पंचायतों के कार्यकाल आगामी पच्चीस दिसंबर को खत्म हो जाएंगे। राज्य में पंचायत चुनाव को लेकर अभी तक वोटर लिस्ट पुनरीक्षण का काम शुरू नहीं हुआ है। निर्वाचन आयोग से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि अक्टूबर तक वोटर लिस्ट पूरी तरीके से तैयार कर ली जाएगी और अगले साल मई जून तक चुनाव कराए जा सकते हैं। ऐसे में राज्य सरकार केंद्रीय पंचायती राज अधिनियम में कुछ संशोधन करने वाली है, जिससे पंचायत चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी की मुश्किलें भी आगे बढ़ बढ़ सकती हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें, इस बार चुनाव लड़ने का सपना देख रहे कई मौजूदा प्रधान, बीडीसी और जिला पंचायत सदस्यों का सपना टूटने वाला है। अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा पंचायत प्रतिनिधियों ने चुनाव आयोग के दिशा निर्देशों और नियमों का पालन नहीं किया है। चुनाव आयोग ने चुनाव के समय खर्च का ब्यौरा जमा करने का आदेश जारी किया था। चुनाव आयोग ने तब कहा था कि अगर किसी प्रत्याशी ने चुनाव में हुए खर्च का ब्यौरा नहीं दिया तो वह चुनाव लड़ने से अयोग्य भी करार दिया जा सकता है। चुनाव आयोग के इस फरमान को न केवल जीतने वाले बल्कि हारने वाले अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा लोगों ने पालन नहीं किया। ऐसे में अब आगामी चुनाव में नामांकन के समय निर्वाचन आयोग ये देखेगा कि किसने ब्यौरा दिया है और किसने नहीं। जिन लोगों ने ब्यौरा नहीं दिया उन्हें चुनाव आयोग चुनाव लड़ने से अयोग्य भी ठहरा सकता है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर देंगे तो यूपी पंचायत चुनाव से संबंधित हर एक जानकारी आपको हमारे चैनल पे मिलेगी, इसलिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।